Hello Friends Welcome to Dissus Learning This is the last part and the 12th Part of Natural Vegetation Series & Bio Geography of India Series तो इसमें हम लोग alpine forest के बारे में detail में discuss करेंगे दोस्तों Alpine forest होता है वो 2900 meter से लेके 3500 meter तक छौल होता है मतलब उतना altitude में रहता है और इसका जो forest है इसका भी तीन सब टाइपत है वह एक sub alpine forest होता है, फिर moist alpine shrub होता है, और एक dry alpine shrub होता है, तो इन तीनों के बारे में आप लोग यहाँ पर detail में discuss करते हैं, sub alpine forest जो है, that occur in low alpine shrub and grassland, यहाँ पर low alpine shrub और glassland देखने के लिए मिलता है, यह जो है, it is mixture of coniferous, coniferous tree भी यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, coniferous मतलब बहुत चोटे-चोड़ा tree, पतला-पतला tree, 5-1 लेक जो आपका लिप समा पर देखने के लिए मिलता है, और यहाँ पर, broad leaf trees भी देखने के लिए मिलता है, in which the coniferous attain a height of 30 meter, coniferous जो हैं बहुत जादा height पर रहते हैं, height attain करते हैं, बहुत टॉल रहते हैं, लेकिन broad leaf trees थोड़ा stunted रहते हैं, उनका canopy थोड़ा बड़ा होता है, as compared to coniferous tree, यह आम बाद है, आपको सबको पता होगा, coniferous tree जो होता है, और जो broad leaf tree होता है, उसका ऐसे देखने के लिए मिलता है, तो इसलिए coniferous tree का height ज्यादा होता है, यह ऐसे बहुत टॉल होता है, और यह वाला ज forest, इसके लिए भी आपको trick मिल जाएगा, जोगरफी tricks में, trick वाला playlist में जाके आप देख सकते हैं, आराम से उस trick को अगर आप लोग सुन लेंगे, देख लेंगे, एक लिक लेंगे ना, तो कोई भी answer अगर natural vegetation से आये, तो आराम से लिख सकते हैं, बहुत ही मजदा trick है, उसको आप ज़रूर देखियागा, यहां पर देखते हैं, मौस्ट अलपाइन स्रॉप के बारे में, मौस्ट अलपाइन स्रॉप नाम से पता जलता है, थोड़ा यहां पर थोड़ा moisture condition अच्छा रहता है, इसलिए उसको मौस्ट अलपाइन forest बोला आता है, और अगर हम लोग यहां थाउजन मीटर से ऊपर यह रहते हैं, इसके बारे में लोग डिसक्स कर चुगे है, तक यह एकस्टेंट करता है, थाउजन मीटर से लेके, पहुँच जाता है, वहां जहां तक जहां से ऊपर रहता है, वहां तक यह रहते हैं, और जो ड्राय आलपाइन forest तो तीसरा टेवे इसका, उसके बारे में देखेंगे, तो उसको पता जलेगा कि अपर मोस्ट लिमीट जो होता है, अपर जरॉफाइट ड्वार्प श्रॉप, 3500 मीटर से ज्यादा सी लेवेल पर रहते हैं, बहुत हाइट पर रहते हैं, यहां पर स्रिप आपको स्नूफॉल मिलेगा, रिनफ स्रॉब, तो दस्तों हम इस वीडियो में अल्पाइन क्रॉप इसको पर रहते हैं, उसमें हम लोग सब अल्पाइन फोरेस्ट के बारे में देखा, इसमें हम लोग का नेच्छल वेटेशन, और बाकी जो बचा है, वाल वोरेस्टी, अगरो फोरेस्टी उसको लोग नेक्स section of our bio geography so stay out of it for the next series thank you